भूतों की मंडी। बहुत शोर था, मंडी में कोई कुछ खरीद रहा था तो कोई कुछ खरीद रहा था, लेकिन ये क्या था? ऐसा पहले कभी देखा नहीं गया था। उस मंडी में भूत और इंसान दोनों थे। भूत और चुड़ैल मंडी बाज़ार लगा और वहाँ इंसान खरीदारी कर रहे थे। <laughs> ये सब्ज़ियाँ कैसे दी हैं?
<laughs> सौ रुपए की भिंडी, अस्सी रुपए की गाजर, एक सौ पचास का टमाटर, एक सौ बीस की प्याज, बोलो क्या चाहिए?
<laughs> ठीक है, आधी किलो प्याज दे दो और आधी किलो भिंडी भी दे देना। गाजर तो रहने ही दो, बहुत महँगी है।
क्या कहा? महँगी है?
नहीं नहीं, महँगी नहीं है, मैं तो बस ऐसे ही बोल रहा था। मोहन भूत से महँगे दामों पर सब्ज़ी लेकर चुपचाप अपने घर आ जाता है और अपनी पत्नी के सामने आकर रोने लगता है। अरे, मुझे तो समझ नहीं आ रहा ये सब क्या हो रहा है। जहाँ तो इंसानों की सब्ज़ी मंडी होनी चाहिए, वहाँ भूत और चुड़ैलों ने अपना पूरा कब्जा करके रखा है। आखिर इन भूत और चुड़ैलों को हुआ क्या है?
उन भूत और चुड़ैलों ने हमारे गाँव में कब्जा किया है, तब से ही हम लोगों का तो जीना हराम हो गया है। कहाँ तो पहले इंसान सब्ज़ी मंडी में सब्ज़ियाँ बेकार करते थे, बाज़ार लगा करता था और मंडी में हर तरह की चीज़ बिकती थी। अब तो कुछ भी नहीं है, हम खुद का काम भी नहीं कर सकते, नौकरी करने शहर जाना पड़ता है और महँगे दामों पर भूत और चुड़ैलों से सब्ज़ियाँ खरीदनी पड़ती हैं।
आखिर करे तो करे क्या? यह कुछ समय पहले की बात है जब गाँव में सब लोग हँसी खुशी रह रहे थे और किसी को कोई परेशानी नहीं थी।
चूड़ियाँ ले लो, चूड़ियाँ, रंग बिरंगी चूड़ियाँ चूड़ियाँ ले लो चूड़ियाँ। चूड़ियाँ तो बहुत सुंदर हैं, मुझे ये काली और नारंगी चूड़ी देना जरा।
संगीता चूड़ियाँ निकालकर कोयल के हाथों में पहना देती है।
ये लो, पैसे।
कोयल पैसे देकर चली जाती है। वहीं बाज़ार में मांस मछली भी बिक रहा होता है। मोहन और उसकी पत्नी बबीता मीट लेने दुकान पर पहुँच जाते हैं।
भाई साहब, मेरे पति का आज प्रमोशन हुआ है ताज़ा ताज़ा। पूरा एक किलो मीट दे दो, मुझे बिरयानी भी बनानी है और सब्ज़ी भी।
अरे ये तो खुशखबरी की बात है, अभी तोल देता हूँ।
दुकान वाला ऐसा कहकर मीट तोल देता है। हँसी खुशी वो घर मीट लेकर आते हैं और उसे बनाते हैं। जैसे ही रात हो जाती है, उसी दिन शमशान घाट में एक अघोरी भूत और चुड़ैलों को कब्जे में करने का मंत्र जाप कर रहा होता है।
ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः। ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः। ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे नमः।
अघोरी मंत्रों को जाप करते करते एक मुर्गी की बलि चढ़ा देता है, लेकिन इस वक्त उससे कोई कार्य गलत हो जाता है, जिसकी वजह से उसका किया हुआ मंत्र जाप खराब हो जाता है और कब्रिस्तान के सभी भूत और चुड़ैल उसके वश से बाहर हो जाते हैं।
तांत्रिक ने हमें आज़ाद किया है। बहुत भूख लगी है, इसे ही खा जाते हैं, चलो।
<laughs> कितने दिनों बाद हमें कुछ खाने को मिलेगा। <laughs> सारे भूत और चुड़ैल मिलकर अघोरी को खा जाते हैं और अघोरी मर जाता है। वो सभी भूत और चुड़ैल गाँव में यहाँ वहाँ घूमने लगते हैं। उन्हें समझ नहीं आता कि आखिर वो लोग क्या करें। अगले दिन भी वो रात भर इसी तरह घूमते हैं और एक रात वो आपस में बातें करते हैं।
हम भूतिया दुनिया से आज़ाद हो गए हैं और वापस से इंसान की दुनिया में आ गए हैं। हमें पहले की तरह ही ज़िंदगी जीनी है, जैसे हम पहले काम करके कमाया करते थे।
हाँ, मैं भी चूड़ियाँ बेचा करती थी।
और मैं गाय का दूध बेचा करता था और मुझे ये काम बहुत अच्छा लगता था। आज भी मैं इसी काम को करना चाहता हूँ।
फिर परेशानी वाली बात क्या है? अब हम लोग आज़ाद हो चुके हैं। इंसानों की मंडी से हमें हमारी दुकान लगाने के लिए सामान को चुराना होगा।
सभी भूत और चुड़ैल अपनी जादुई शक्तियों से गायब हो जाते हैं और इंसानों की मंडी के पास पहुँच जाते हैं, जहाँ वो सभी छुपकर इंसानों की मंडी को दूर से देख रहे होते हैं।
<laughs> मुझे तो मुर्गियाँ बेचनी है, मैं मुर्गियाँ चुराऊँगी।
उस वक्त इंसानों की इतनी ज़्यादा चहल पहल थी कि कोई भी भूत और चुड़ैल इंसानों की मंडी से कुछ भी चुरा नहीं सकता था। अगर वो उनके सामने चोरी करता तो वो पकड़े जाते, इसलिए उस रात उन्होंने सभी इंसानों के सोने का इंतज़ार किया। जैसे ही सारे इंसान सो जाते हैं, सभी भूत और चुड़ैल चोरी छुपे हर किसी के घर में घुसते हैं और उनका बेचने का सामान चुरा लेते हैं।
<laughs> मुझे तो चूड़ियाँ बेचने का सामान मिल गया, अब मैं अपनी मंडी में चूड़ियाँ बेचा करूँगी।
हाँ, आज से मैं भी मीट ले जाया करूँगा। मुझे मीट बेचना बहुत पसंद है क्योंकि मैं एक कसाई हूँ। धीरे धीरे सभी भूत और चुड़ैल सारा सामान चोरी करके जंगलों के बीच में खुद की मंडी बाज़ार बनाते हैं, जहाँ वो अपनी अपनी पसंद के अनुसार सामान बेचते थे। उस भूतिया मंडी में हर तरह का सामान बिका करता था, लेकिन हर एक का दाम चार गुना ज़्यादा था।
गाँव वालों को अब ना जाकर भी हमारे पास ही आना होगा।
मुझे तो यकीन ही नहीं होता कि हम उन्हीं का सामान उन्हीं को बेच रहे हैं। <laughs> लेकिन उन्हें ये कैसे पता चलेगा कि अब गाँव में एक भूतिया मंडी है?
अरे चिंता क्यों करते हो तुम लोग? मैं हूँ ना, मैं जाऊँगा गाँव में और सभी लोगों को इस बात की खबर दूँगा कि अब से भूतों की मंडी लग गई है और उन्हें वहीं से सब सामान खरीदना होगा, नहीं तो हम उन्हें कच्चा निकल जाएँगे। <laughs> इस तरह भूत और चुड़ैलों ने इंसानों के ऊपर कब्जा कर लिया था। ढोलू भूत गाँव में जाकर सबको यह खबर दे देता है। ढोलू भूत को देखकर गाँव के सभी लोग बहुत डर जाते हैं। उन्हें यह भी पता चल जाता है कि उनके घरों से सब सामान चोरी हो चुका है।
हे भगवान, ये क्या दिन देखने पड़ रहे हैं। अगर भूत और चुड़ैलों की बात नहीं मानी तो वो हमारे परिवार को खा जाएँगे।
अब तुम्हारे पास और कोई रास्ता भी तो नहीं है। इस तरह गाँव के सभी लोग इंसान, भूत और चुड़ैलों की धमकी के अंदर आ जाते हैं। जो हुआ वो ठीक नहीं हुआ। इतने दिनों से हम भूत और चुड़ैल की धमकी से डरकर भूत और चुड़ैलों से ऊँचे दामों पर सामान खरीद रहे थे, लेकिन अब और नहीं। मैं एक बाबा को जानता हूँ, मैं उनसे बात करूँगा तो वो हमारी मदद ज़रूर करेंगे।
लेकिन ये सब कैसे होगा?
तुम्हें बस गाँव वालों को आज मंडी में जाने से रोकना है। बबीता अपने पति की बात मान लेती है और शाम होते ही वो गाँव वालों को मंडी में जाने से रोकती है।
गाँव वालों, मेरी बात ध्यान से सुनो। कब तक हम भूत और चुड़ैलों की बात इस तरह मानते रहेंगे? हमें अपने लिए कोई रास्ता निकालना होगा। मेरे पति एक अघोरी बाबा को लेने गए हैं। आज कोई भी यहाँ से मंडी में नहीं जाएगा। अगर भूत और चुड़ैल आकर हम लोगों को खा गए तो फिर हमारा क्या होगा? तुम ही सोचो ऐसा कब तक चलेगा? हमें खतरा तो उठाना ही होगा। सब लोग अपने घर में चले जाओ, कोई भी घर से बाहर मत निकलना।
बबीता के कहे अनुसार गाँव के सभी लोग अपने घरों में चले जाते हैं। उस दिन भूतिया मंडी में जब एक भी इंसान नहीं आता तो सारे भूत और चुड़ैल बौखला जाते हैं और गुस्से से अपनी मंडी छोड़कर गाँव वालों को निगलने के लिए गाँव में पहुँच जाते हैं।
कहाँ गए गाँव वालों? बाहर निकालो, आज तुम्हारी खैर नहीं।
इन गाँव वालों ने मेरी धमकी का पालन नहीं किया, अब मैं इन्हें खा जाऊँगा।
तभी नाथू अपने लंबे भूतिया हाथों से एक घर के अंदर से एक बच्चे को निकालता है और उसे खा जाता है। ये देख गाँव के सभी लोग बाहर निकलते हैं और उनके आगे गिड़गिड़ाने लगते हैं।
हम लोगों को माफ़ कर दो। हम किसी के बहकावे में आ गए थे, आज के बाद हम ऐसा नहीं करेंगे। हमें माफ़ कर दो, हमें छोड़ दो।
भूत और चुड़ैल किसी की नहीं सुनते, वो इंसानों के ऊपर हमला करने ही वाले होते हैं कि तभी मोहन वहाँ पर अघोरी बाबा को लेकर पहुँच जाता है।
मेरे होते हुए तुम इन लोगों को कुछ नहीं कर सकते। चले जाओ यहाँ से, जहाँ से तुम लोग आए हो, नहीं तो मैं तुम्हें नष्ट कर दूँगा। देखो तो सही, हमें धमकी कौन दे रहा है। अरे अघोरी बाबा, चला जा यहाँ से, तेरे जैसे एक अघोरी को हम पहले ही मार चुके हैं।
तूने किसी को भी मारा हो, लेकिन मैं बहुत ताकतवर हूँ, मेरी बात मानो और चले जाओ यहाँ से। कोई भी भूत और चुड़ैल अघोरी बाबा की कोई बात नहीं मानता, जिसके चलते अघोरी बाबा को बहुत तेज गुस्सा आता है और वो तांडव करते हुए मंत्र का जाप करते हैं। ओम भट भट स्वाहा, ओम भट भट स्वाहा, ओम भट भट स्वाहा। मंत्र का जाप करते ही अघोरी बाबा सभी भूत और चुड़ैलों के ऊपर आहुति फेंक देते हैं, जिससे वो सभी भूत और चुड़ैल जलकर राख हो जाते हैं और उनका नामो निशान मिट जाता है। इस तरह गाँव के ऊपर से भूत और चुड़ैलों का साया और वो भूतों की मंडी हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। अघोरी बाबा का शुक्रिया अदा करते हैं सब लोग और उस दिन के बाद से गाँव में इंसानों की मंडी लगती है और सभी इंसान खुशी खुशी रहने लगते हैं।